शहर कोतवाली छेत्रे में पॉस्ट आफिस इस्तित मुहला खोड़ पर बिजली विभाग की टीम के साथ बिजली चेकिंग के दुरान की गई बसुलूकी और मारपीट चार के खिलाफ एफ आयर दर्ज की गई वहीं जनपद रामपूर में विजुद परिशत जूनियर इंज पर भीड जमा हो गई भीड में ही कुछ लोगों ने मारपीट करी जिसके बाद उसकी आख में चोटा आई है आठ का मेडिकल कराया जा रहा है फिलहर पूरे मामरे में पुलिस जाज कर रही है आईए अप सुनते हैं जेई कमरुष जमा आसिफ क्या कह रहे हैं मैं कमरुष जमा आसिफ बतोर अवर अवर अभियंता 33 बटा 11 केवी विद्धु तुपके अंदर नवाब गेट पर बतोर जेई अवर अभियंता पोस्टेड हूँ वहां पर कल के मानी अधिशासिय बेंता महोदय विद्धु तुपके वाट्सप पर दिये गए निर्देश कि अवर अवैद केवी ने जो साइटों पर पड़ी हुई है उनको काटके लाना है और डिविजन में इसको जमा करना है सभी जेईयों को 2 km तक्रीबन 2,000 मेटर केवी कट करके डिविजन में जमा करने के निर्देश दिये गया थे इसी निर्देश के पालन में आज कि सुबह मैं तक्रीबन 9 बजे बिजली घर पे पहुचा और वहां से अपने टीम को लेकर इस अभियान के पालन के लिए पास म में बिजली घर के पास में महला खोड में मैंने अपना काम स्टाट कर दिया वहां पे अंडरग्राउंड बाक्त से कुछ लोगों की अवैद के बिने जा रहे थी जिसको हमारे इस्टाब ने वहीं तदकाल कट कर दिया और कुछ के बिने जब तिरीक थमलोग काटने लगे तो वहां के कुछ अस्थारी लोगों ने बिरोद किया जिसमें गुलवेज पुत्र जहूर और उसके भाई बबलु पुत्र जहूर और उसी अस्थान पे गुड़ू नाम के बेक्तियों ने इसका बिरोद किया बिरोद करते करते वहां पे काफी भीड आसपास के लोग इक सब्सक्राइब करें चोटा गई है इसका मेडिकल कराया गया है मेडिकल के अधार फे कोतवाली में मुकदमा पंजिक कराया गया है और अभी तब इस चमय रिकाड करना है इस टाइम तक अभी गिरफतारी नहीं हुए थी हमारी आपके माध्यम से सासन से ये अन्रोद है कि वैस पर सब्सक्त कारवाई करें उनकी गिरफतारी करें ताकि पब्लीक के बीच में हमारी जो छवी इस टाइम बिगड़ गई है तो उसको एक बढ़िया मेसेज है पर प्लीक में की कारवाई की जा रही है जी जी मानने ये विद्धुद विद्धुद खड़ प्रतम विष्म तोमर साब के वाट्सअप पे जो उन्होंने मेसेज डाला था उसी के पालन में लिया थे हमें देखिए हम चाहते हैं कि हमें काम करने से कोई परेज नहीं हम ड्यूटी करने हमें ही जो पोस्टिंगे काम करने के लिए हम जो होते हैं नियमानुसार होते हैं और हम चाहते हैं कि हमें परियाप सुरक्षा मुझा कर आई जाये आई दिन देखते हैं कई जेईयों के साथ इस घटना में सामने आ चुकी हैं पीछे भी पूर में कई घटना हो चुकी हैं तो क्या चाहते हैं जब तक सुरक्षा नही जब तक चेकिंग नहीं क्या जी बिल्कुल इसी तरह हमारा इस्टेड यही रहेगा कि जब तक सुरच्छा नहीं तब तक कोई चेकिंग नहीं है इस पर अभी उनका खुलकर स्टेड सामने नहीं आया है और हम लेकिन उम्मीद यही करते हैं कि हमें वो इस घटना को संग्यान में रखते हुए हमें परियाप स्चा मोहिया कराने के लिए प्रसासन के उच्चा अधिकारियों से बात करेंगे